काव्य में गोपियां उद्धव जी को उलाहना दे रही हैं, यानी कि उन पर व्यंग्य करती हैं। जब वो श्री कृष्ण का संदेश लेकर के आते हैं तो उन्हें उलाहना दिया जा रहा है कि तुम सचमुच बड़े भाग्यशाली हो, क्योंकि तुम तो प्रेम के बंधन से मुक्त हो, तुम प्रेम में डूबते ही नहीं हो, तुम श्री कृष्ण के साथ रहते हो, लेकिन फिर भी तुम प्रेम के बंधन से मुक्त हो, उससे दूर हो। कैसे तुम उससे दूर हो? जैसे कमल का पत्ता हमेशा पानी में रहता है, फिर भी उस पर जल का एक बूंद भी नहीं ठहरती है, एक दाग भी नहीं रहता है। जैसे तेल की गगरी को या मटकी को पानी में यदि डुबो दिया जाए तो उस पर एक बूंद भी नहीं लगेगी। इसी तरह से तुम श्री कृष्ण के पास रहते हो, लेकिन फिर भी उनसे प्रेम नहीं करते हो, सदा उनके प्रभाव से दूर बने रहते हो। तुमने तो आज तक कभी प्रेम की नदी में पांव तक नहीं डुबोया। तुम्हारी दृष्टि या तुम्हारी नज़र श्री कृष्ण को देखकर कभी भी उनके प्रेम में नहीं उलझी। लेकिन हम तो भोली भाली सी सीधी साधी सी अबला हैं, जो श्री कृष्ण के रूप माधुरी में उलझ कर रह गई हैं, उनके प्रेम में उलझ कर रह गई हैं। कैसे उलझ कर रह गई हैं? जैसे चींटी गुड़ पर लग जाती है, उस पर आसक्त हो जाती है और चिपट जाती है और छूट भी नहीं पाती और वहीं पर अपने प्राण त्याग देती है। फिर से गोपियां उद्धव से कहती हैं कि हमारे मन में जो बात थी वो तो मन में ही रह गई। हम तो सोचते थे कि जब कृष्ण जी आएंगे तो उन्हें अपने विरह के बारे में बताएंगे। विरह यानी जो वो कृष्ण से दूर थी, उस समय पर उन्हें कितना दुख हुआ, यह जब कृष्ण आएंगे तो उन्हें बताएंगे। लेकिन बदले में कृष्ण ने तो उन्हें योग का संदेश ही भेज दिया और इससे उनकी पीड़ा बढ़ गई है, उनका दुख बढ़ गया है। उनके द्वारा त्याग दिए जाने पर वो अपना दुख किसे कहेंगे, और यह पीड़ा अब कम भी नहीं होती है। उनके वापस लौटने की उम्मीद से तो वो पीड़ा को सह रही थी कि जब वो आएंगे तो उन्हें बता देंगे, लेकिन वो आए नहीं हैं। तो योग के संदेशों को सुनकर के उनका दुख और भी बढ़ने लग गया है। और विरह के सागर में डूबती हुई गोपियां सहायता मिलने की उन्हें आशा थी, लेकिन अब वो बिल्कुल निराश हो चुकी हैं। श्री कृष्ण ने उन्हें भुला करके योग साधना करने का संदेश भेजा जो है वो कैसा है, उन्हें ऐसा लग रहा है कि उनके तो प्राण ही निकल जाएंगे। वो उद्धव से प्रश्न करती हैं कि हे उद्धव, बताओ कि हम धैर्य कैसे रखें, कैसे हम धीरज धरें, हम कैसे चुपचाप बैठ जाएं।
जिन श्री कृष्ण के लिए हमने अपनी मर्यादा को त्याग दिया, मर्यादा न लही, इसमें देखो मर्यादा को त्याग दिया हमने, तो हम अब उस कृष्ण के बिना कैसे रह सकते हैं? उसके वियोग को हमारे लिए सहना काफ़ी मुश्किल हो गया है। क्यों? तीसरे पद में वो कहते हैं क्यों हो गया है उनके लिए रहना मुश्किल, क्योंकि कृष्ण तो उनके लिए हारिल पक्षी की लकड़ी के समान बन गए हैं। हारिल पक्षी हमेशा अपने पाँव में एक लकड़ी पकड़े रहता है और उसे लगता है कि वह किसी वृक्ष की साख पर बैठा हुआ है। उसी प्रकार से गोपियां भी श्री कृष्ण का नाम जपा करती थी। उनके मन में, हृदय में हर समय श्री कृष्ण रहा करते थे और उनसे कोई भी उनका नाम नहीं छुड़वा सकता था। कृष्ण का नाम वो हमेशा लिया करती थी। सोते, जागते, उठते, बैठते उन्हें कृष्ण की याद रहा करती थी। लेकिन जब से योग का संदेश उन्होंने सुना है तो उन्हें ऐसा लग रहा है कि मानो किसी ने कड़वी ककड़ी दे दी हो, और योग की बातें तो उन्हें रुचि कर नहीं लग रही हैं, यानी कि उनकी रुचि नहीं है, उन्हें बेकार लग रही हैं और ये एक बीमारी के जैसा उन्हें लग रहा है, क्योंकि योग रूपी बीमारी से तो वो परिचित नहीं है, उन्हें पता ही नहीं है कि योग है कहाँ, क्या चीज़ है। तो वो एक कड़वी ककड़ी के समान उन्हें लग रहा है। फिर वे कहते हैं कि हमारा तो मन श्री कृष्ण में ही रमा हुआ है। और वह कहते हैं कि हरि तो आजकल राजनीति पढ़ करके आ गए हैं, ऐसा लग रहा है कि श्री कृष्ण ने राजनीति की शिक्षा प्राप्त कर ली है और वह इतने निपुण हो गए हैं राजनीति में कि हमें समझाने के लिए उन्होंने आपको भेज दिया है। वो तो पहले ही बहुत चालाक थे, वो तो पहले ही बहुत चतुर चतुर थे, अब तो उन्होंने वहाँ जाकर के राजनीति को पढ़ लिया है और इस बात से पता चल रहा है कि कैसे उन्होंने योग साधना के लिए हमें संदेश भेजा है। हे उद्धव, पुराने जमाने के सज्जन जो लोग हुआ करते थे, भले लोग हुआ करते थे, वो इधर उधर जाते थे, लेकिन तुम तो हमें दुखी करने इधर आ गए हो। हमारा, हम तो केवल इतना चाहते हैं कि हम हमें हमारा मन मिल जाए जो श्री कृष्ण जाते समय साथ ले गए थे, चुराकर हमारा मन जो वो साथ ले गए थे, हम वो वापस चाहते हैं और हम ये चाहते हैं कि हमारे साथ न्याय किया जाए। वे तो दूसरों के द्वारा अपनाई जाने वाली रीतियों को छुड़ाने का प्रयत्न करते रहते हैं। भले लोग कैसे होते हैं, बुरे कामों से दूर रखना चाहते हैं, लेकिन तुम तो यहाँ उल्टा हमारे लिए कुछ बुरा करने ही आ गए हो।
यह तो हम पर अन्याय है। सच्चा राजा जो होता है वह अपनी प्रजा को कभी भी सताता नहीं है। श्री कृष्ण अपने स्वार्थ के लिए हमारे सारे सुख चैन को छीन करके हमें दुखी करने की कोशिश कर रहे हैं। यह सब उलाहने गोपियां उद्धव जी को देती हैं जब वो योग का संदेश लेकर के आते हैं।